Hello students, standard fourth subject गुजराती बच्चो फर्स वीडियो में हम गुजराती में जो आलफा बेटाते यानि कि जो वन्जन आते हैं वो हम पढ़ चुके हैं अभी ये जो वीडियो है उसमें हम पढ़ेंगे स्वर यानि कि वोवेल्स ओके इंग्लिस में कहेंगे वोवेल्स तो बच्चो सबसे पहले यहाँ पे जो स्वर है वो है यहाँ पे ओ उसको हम क्या पढ़ेंगे ओ नेक्स्ट है आ ओके यहाँ पे जो है यहाँ पे आ की मात्रा है तो इसलिए उसको हम क्या पढ़ेंगे आ यह है छोटी इ गुजराती में उसको इस तरह से हम कहेंगे नानी इ टुके बड़ी इ तो गुजराती में कहेंगे मोटी इ इसी तरह ये है छोटा उ यानि की नानी उ बड़ी इ और गुजराती में कहेंगे मोटी इ नेस्ट ए यहाँ पर एक ही मात्रा है तो उसको हम क्या पढ़ेंगे ए नेस्ट है ए उसको हम पढ़ेंगे ए उसको हम क्या पढ़ेंगे ए क्योंकि यहाँ पर आ है और यहाँ पर ओ की मात्रा है तो उसको हम पढ़ेंगे ए इसी तरह यह है ओ ओके यहाँ पर ओ है और यहाँ पर ओ की मात्रा है तो उसको हम पढ़ेंगे ओ ओ अहां ओके तो यहाँ पर टोटल है स्वर और यह टोटल स्वर है 12 तब बच्चों हम यहां पर स्वर पड़ चुके हैं अभी हम यह स्वर के आधारित अभी हम मात्राएं पड़ेंगे ओके यहां पर है मात्राओ यह गुजराती में मात्राओ इस तरह से लिखा जाता है सबसे पहले यहां पर ए नी मात्रा यानि की एकी मात्रा यहां पर जो है यह एकी मात्रा है यहां पे सबसे पहले हमने लिखा है को और को के उपर हमने लगाए है एकी मात्रा तो उसको हम पढ़ेंगे के क्या पढ़ेंगे उसको हम के पढ़ेंगे इसी तरह मानो कि मैंने यहां पे लिखा है यह है को और यहां पे हम मैं लगाए हूं एकी मात्रा तो उसको हम खे इसी तरह अगर यहां पर चा लिखेंगे और उसके उपर हम एकी मात्रा लगाएंगे तो उसको हम पढ़ेंगे चे इसी तरह सा के उपर हम एकी मात्रा लेंगे तो से पढ़ेंगे गा के उपर एकी मात्रा लगाएंगे तो गे पढ़ेंगे डा के उपर एकी मात्रा पढ़ना है यहाँ पर नेक्ट है आ नी मात्रा तो यह जो है को है और यहाँ पर जो लगाई है यह आ की मात्रा है तो उसको हम पढ़ेंगे का क्या पढ़ेंगे हम का पढ़ेंगे इसी तरह मानूं कि यह घह है और मैंने यहाँ पर आ की मात्रा लगाए तो उसको हम पढ़ेंगे घहा अगर मैं यहाँ पर टा लिखूंगी या आप टा लिखोगे और बाद में यहाँ पर आकी मात्रा लगाएंगे हम तो यह उसको हम पढ़ेंगे टा इसी तरह अगर यह जो ब है और हम आकी मात्रा लगाएंगे तो क्या हो जाएगा बा तो इसी तरह कोई भी व्यंजन के आगे हम इस तरह से आकी मात्र लगाएंगे तो हम पढ़ेंगे ता, घा, बा, सा, अगर रहोगा तो रा, लहोगा तो ला, वहोगा और आकी मात्र लगाएंगे तो वा, तो इस तरह से हम गुजराती में पढ़ेंगे नेक्ट यहाँ पे है ओनी मात्रा तपकोस यहाँ पे ओकी मात्रा है तो मैंने यहाँ पे का लिखा है और यहाँ पे लगाया है ओकी मात्रा तो उसको हम पढ़ेंगे को क्या पढ़ेंगे उसको हम को पढ़ेंगे इसी तरह अगर हम यहाँ पे सा है और हम यहाँ पे लगायेंगे ओकी मात्रा तो यह हो गया सो इसी तरह अगर यहां पे ध, उसको क्या पढ़ेंगे हम ध, और यहां पे इस तरह से ओकी मात्र लगाएंगे, तो उसको पढ़ेंगे धो, यह यह, और यहां पे ओकी मात्र लगाएंगे तो यो, तो क्या होगे, सो, डो, यो, इसी तरह र, और यहां पे ओकी मात्र लगाएंग तो रो, तो इस तरह से गुजराती में हम पढ़ेंगे, तो ये हो गई उकी मात्रा, नेक्स्ट है, छोटी उकी मात्रा, और गुजराती में क्या कहेंगे उसको, नानी उनी मात्रा, तो ये जो है, नानी उनी मात्रा, यानि की छोटी उ, तो उसको हम क्या पढ़ेंगे, ये जो क है, और उकी मात्रा लगाएंगे, तो कु, उसको हम पढ़ेंगे, कु, इसी तरह यहाँ पे सा, और उकी मात्रा लगाएंगे, तो सु, ड़, और उकी मात्रा लगाएंगे, तो नेक्स्ट यहां पर है बड़ी उकी मात्रा यानि कि मोटी उनी मात्रा यह जह है यह बड़ी उकी मात्रा है तो उसको भी हम पढ़ेंगे कु यह जो का है और उपर इस तरह से जो है उसको हम क्या कहेंगे ए तो यह जो है यह एकी मात्रा है तो उसको हम पढ़ेंगे कै इसी तरह सा होगा तो से भ होगा तो भई लव होगा तो लई तो इस तरह से हम पढ़ेंगे फिर नीचे है यहाँ पर आवनी मात्रा तो हम यहाँ पर एक लाइन रो कर देंगे तो यह क्या हो गया आव की मात्रा ओके आवनी मात्रा यस तो उसको हम पढ़ेंगे लव भव वव रव इस तरह से पढ़ेंगे ओकी नानी इनी मात्रा यानि की छोटी इकी मात्रा ओके तो उसको पढ़ेंगे हम की इसे तरह अगर ग है और हम यहाँ पर छोटी की मात्रा लगाएंगे तो गी सी री पी इस तरह से पढ़ना है इसे तरह यहाँ पर है बड़ी इकी मात्रा ओके उसको हम कहेंगे बड़ी इकी मात्रा तब उसको भी हम की री बी टी फी इस तरह से पढ़ेंगे ओमनी मात्रा ओके यह जो बिंदू है उसको हम क्या कहेंगे ओम की मात्रा ओके तो यहाँ पे यहाँ पे ओ है ओके उपर बिंदू लगाए तो ओम कह के उपर लगाएंगे तो कम ओके गह के उपर लगतो गम ओके इस तरह से लास्ट में कह यह अहाँ मी मात्रा यानिकि अहाँ की मात्रा उसका यह जो उचारन होगा यानिकि उसको हम क्या रीट करेंगे हा यह है हा है उसकी हणाय रह, कह, खह इस तरह से रीट करेंगे वके तो बच्चो यहाँ पे यह मात्रा यह कंप्रिट होगे यह मात्राय आपको अच्छी तरह से याद करना है यह मात्राय अगर आप अच्छी तरह से लर्न कर लोगे तो जो बारा खड़ी है उसमें आप इजीली कर सकते हो तो बच्चो बारा खड़ी सिखने से पहले हमने सबसे पहले क्या पढ़ चुके श्वर और उसके बाद मात्रा है क्योंकि ये दो चीजे अगर हमें अच्छी तरह से समझ में आ गयता हम इजीली बाराखड़ी भी कर सकते हैं तो उसकी हेल्प से ये बाराखड़ी लिखना है और समझना है तो यहाँ पर हम बाराखड़ी लिखेंगे और समझेंगे तो यहाँ पर सबसे पेल कर की लाइन है तो आपकोस ये कर सिंपल से है तो कर यहाँ पर आकी मात्रा है तो का यहाँ पर छोटी इकी मात्रा है तो की यहाँ पर बड़ी इकी मात्रा है तो की यहां पर छोटी उकी मात्रा है तो कूँ यहां पर बड़ी उकी मात्रा है तो कूँ यहां पर एकी मात्रा है तो के यहां पर एकी मात्रा है तो कहीं पढ़ेंगे यहाँ पे ओ की मात्रा है तो कोप पड़ेंगे यहाँ पे ओ की मात्रा है तो कम यहाँ पे बिंदु है तो कम और यहाँ पे कह इसी तरह ख, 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 की, ख, कु, कु, के, खें, ख, कु, कुम, कुह, ओके, यह जो है क्या है, कुम, इसी तरह, next, ग, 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 गी, गु, ग, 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 लाइन इसी तरह लिखना है जो के बाद छो है जो है तो इस तरह से जो वेंजन की साफ जो लाइन में जो आएंगे उसकी साफ से बाराखडी आपको complete करना है तो बच्छो बाराखडी सीखने के लिए सबसे जरूरी होता है श्वर और जो मात्रा है वो अगर वो अच्छे से आ करने में बहुत इची होगा तो बचो इस वीडियो में श्वर मात्राय और बाराख्टी ये तीनों हमें अच्छी तरह से यहां पर सिखे है और समझे है तो आपको ये नौटबुक में भी लिखना है और उसकी प्रैक्टिस करना है